भारत महिमा कविता या कविता जेशंकर प्रशाद दौरा लेखित कविता है जिसमें कभी कहते हैं भारत महिमा हिमाले के आंगन में उसे प्रथम कीरन का देव पुहार उसा के हस अभिनन्दन किया और बहनाया हरक हार जगे हम लगेज जागने विश्व लोग में फैला फिर आलो बेव तम पूँच हुआ तप नास आखिर सत्त्रिप और उठी असो बिमलवानी की विनाली कमल कमल कर मैं सत्प्रित सिप्थ स्वर्नस सिप्थ सिंदू में उठे चिड़ा तप मधूर सोम संगीत बजाकर बीच रूप से स्रिष्टी नाव पर जेल पर लेक का सीत वरुन केतर लेकर नीच हांत वरुन पत में हमें बड़े अभी जित सुना है ददिश्ची का वत्याक हमारी जातिय विकास पुरद्दर के पवी से है लिखा अस्तियू का मेरा इतिहास सिंदू सा बिष्टरित और बेथा एक निवात का उस्षो दे रहा भी दिखाए भगन मगन रतनकाल में वरा धर्म को लेकर जो नाम हुआ करती बाली कर ही बन हमी निदिया सांती संदी सुखी होते दिखकर आनंद विजेक के वो लोही की नहीं धर्म की रही धरा का धोग बिच्चु होकर रहते समराद दया दिखाते घर-घर धोग यवन को दिया दया का दान चीन को मिला धर्म की द्रिष्टी मिला था सोर्न भूमी का रतन सील की लिहाद की वो द्रिष्टी किसी को हमने शीना नहीं प्राकृती का रहा पानलाग वही हमारा जन भूमी थी एहीं कहीं हमें आया थे नहीं जातियों का उध्वान पतन जाड़ी आ जड़ी परचर समीत खड़े देग जेल हस्ते परले में पले हम वो वीर चेरत में धूत पुजा में शक्ति नर्मता रही सदा संपन हिर्दय की गोरव में था गर्व किसी को देखनो सके भिन्य अमारे संजय में थे द्यान अतीत में वो सदा हमारे देव वचन में शेते हे दे में तीच पर्तिग्या में रहती थी टेव वही है रक्त वही है दीश वही सहांस वही सग्यान वही है सांती वही सक्ती वही दीप्य आर ये सदन्दान ये तो सदाक इसी के लिए वही अभिमान एही से जिछावार कर दे हमें शर्व हमारा भारत वर्स या जशंकर प्रशाद दोरा रचिप भारत वर्स भारत महिमा कविता थी कर दो दो से जिए एता है थी